एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने कि इंडियन कंज्यूमर्स बेवकूफ़ नहीं है। तो क्या हाल है मेरे भाइयों के, सब बढ़िया है ना? Oppo F nineteen Pro plus five G इसकी वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ। वीडियो थोड़ी फनी लगेगी आपको, लेकिन वीडियो में पूरी सच्चाई मिलेगी, तो अगर नहीं देखी है तो अभी चेक कर लेना। आज मैं बात करने वाला हूँ आपसे Oppo F nineteen Pro के बारे में, because कल इंडिया में Oppo ने ये दो फोन्स लॉन्च करे थे, तो आज इसकी बारी है और मैं अपना बिल्कुल ऑनेस्ट ओपिनियन आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। कंटेंट इन्फॉर्मेटिव लगता है तो आप चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हो, वीडियो को लाइक कर सकते हो, दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करोगे तो सबका भला हो जाएगा। सबसे पहले बिल्ड क्वालिटी की बात करता हूँ। गाइस, ये फ़ोन प्लास्टिक बिल्ड के साथ आता है, लेकिन फ़ोन का price twenty one thousand five hundred rupees है, तो मैं ज़्यादा कंप्लेन नहीं करूँगा। स्टिल कमेंट सेक्शन ओपन है, आपके हिसाब से इस प्राइस सेगमेंट के फ़ोन में ग्लास बैक होनी चाहिए नहीं होनी चाहिए, जैसा भी फील करते हो कमेंट्स में बताना। वैसे मैं आपको बता दूं कि ऑफलाइन मार्केट में वीवो वी ट्वेंटी बाईस हज़ार के अराउंड मिल जाता है और उसमें बैक साइड पे ग्लास मिलता है। तो ये एक चीज़ मेरे को लगा कि मैं आपको बता दूं। काफ़ी लाइट वेट फ़ोन है, काफ़ी स्लिम, काफ़ी स्लीक फ़ोन है। सिर्फ seven point eight M M के अराउंड इसकी थिकनेस है और वेट भी काफ़ी कम है, अराउंड वन सेवेंटी टू ग्राम्स। तो फ़ोन देखने में अट्रैक्टिव लगता है और थोड़ी मैट फिनिश है तो फिंगरप्रिंट्स नहीं आते। सिल्वर कलर में मुझे अच्छा लगा है फ़ोन का डिज़ाइन। डिस्प्ले काफ़ी बढ़िया है इस फ़ोन में, six point four four inches की full H D plus super AMOLED display दी गई है। लेफ्ट साइड कॉर्नर में एक छोटा सा पंच होल है, वाइड वन एल वन का सपोर्ट मिलता है, एच डी कंटेंट आप नेटफ्लिक्स पे स्ट्रीम कर सकते हो। और एमोलेड डिस्प्ले होने की वजह से जो वीडियो वॉचिंग एक्सपीरियंस है वो मुझे इस फोन से काफ़ी अच्छा मिला है। मतलब कलर्स काफ़ी वाइब्रेंट लगते हैं देखने में, डीप ब्लैक्स देखने को मिलते हैं, तो मुझे पर्सनली यार एमोलेड डिस्प्ले काफ़ी पसंद है, आपको ये बात पता भी है। और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर इस फोन में दिया गया है, काफ़ी फास्ट है, काफ़ी एक्यूरेट है। जस्ट थंब रेस्ट करते ही ये फोन को अनलॉक कर देता है। तो अभी तक तो सब सही चल रहा है। अगर मैं बात करूँ रैम और स्टोरेज की तो एट जी बी रैम मिल जाती है। प्राइस के हिसाब से एट जी बी रैम काफ़ी बढ़िया काम किया है ओप्पो ने। One twenty eight G B storage है, U F S two point one, यहाँ पे भी एक मैं बिग थम्स अप दूंगा। Dedicated micro S D card slot भी मिल जाता है इस फोन में, तो आप इजीली स्टोरेज को एक्सपैंड कर सकते हो। गेमिंग परफॉर्मेंस इस फोन की मुझे कुछ खास नहीं लगी। इनफैक्ट अगर मैं प्राइस को कंसिडर करूँ तो मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंटेड हूँ, because gaming करते टाइम मैंने फ्रेम ड्रॉप्स नोटिस करे हैं और ओवरऑल जो गेम प्ले है वो मुझे ज़्यादा स्मूथ नहीं लगा। जनरल परफॉर्मेंस फ़ोन की मैं कहूँगा कि एवरेज है। प्राइस को कंसिडर करूँ तो ऑब्वियसली मैं थोड़ा डिसअपॉइंटेड हूँ। ज़्यादा एप्लीकेशन इंस्टॉल करने के बाद मैंने थोड़ा बहुत लैग नोटिस करा है फ़ोन में, और अभी तो फ़ोन को सिर्फ एक दो दिन ही हुए हैं यूज़ करते हुए, तो ऐसे में लैग होना मुझे थोड़ा सा समझ नहीं आया। But day to day life में अगर आप सिर्फ सोशल मीडिया ऐप्स यूज़ करते हो तो ऐसे आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी, अनटिल अनलेस आप ज़्यादा मल्टीटास्किंग करो और काफ़ी सारी एप्लीकेशंस अगर अपने फ़ोन में इंस्टॉल करके बैकग्राउंड में जब काफ़ी सारी ऐप्स रन हो रही होती है तब फ़ोन को यूज़ करोगे तो डेफिनेटली आप थोड़ा लैग नोटिस करोगे। Twenty one thousand five hundred rupees के प्राइस को कंसिडर करते हुए मैंने Oppo F nineteen Pro में एक बेटर प्रोसेसर एक्सपेक्ट किया था, because general performance price के हिसाब से मुझे काफ़ी एवरेज लगी है। अगर इसको मैं कंपेयर करूँ सैमसंग ए थर्टी टू से, because दोनों फोन्स का प्राइस ऑलमोस्ट सेम है, तो ए थर्टी टू में मीडियाटेक जी एटी मिलता है और जो एंटूटू स्कोर है वो इन दोनों ही फोन्स का ऑलमोस्ट सेम है, वन लाख एटी थाउजेंड के अराउंड आया है। लेकिन अगर इन दोनों में से किसी एक फ़ोन को पिक ही करना हो तो यार Samsung A thirty two better option रहेगा। E M M C storage मिलती है सैमसंग में, ओप्पो में आपको U F S two point one मिल जाती है, ये चीज़ मैं मानता हूँ।
लेकिन सैमसंग की ना ब्रांड वैल्यू बेटर है, आफ्टर सेल सर्विस बेटर है, सैमसंग नॉक्स सिक्योरिटी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, यूजर इंटरफेस बेटर मिल जाता है और कहीं ना कहीं कैमरा भी बेटर है और बैटरी बैकअप भी आपको ए थर्टी टू में बेटर मिल जाता है। लेकिन सैमसंग ए थर्टी टू की वीडियो में मैंने आपको क्लियरली मना करा था ए थर्टी टू परचेस करने के लिए, because ये भी मतलब प्राइस काफ़ी ज़्यादा लगा था मुझे ए थर्टी टू का, तो ये ओवर प्राइस्ड है। तो मैं आपको Oppo F nineteen Pro recommend कैसे कर दूँ, आप मुझे ये समझा दो। एक चीज़ और बताता हूँ मैं आपको, काफ़ी सारे यूट्यूबर्स ने सैमसंग ए थर्टी टू की वीडियो तक नहीं करी थी because इस फोन की कवरेज करने से मना कर दिया था। तो आज Oppo F nineteen Pro की भी कवरेज मेरे हिसाब से नहीं करनी चाहिए थी, because MediaTek P ninety five दस से बारह हज़ार रुपये, तेरह हज़ार रुपये के प्राइस को एक बार जस्टिफाई कर सकता है, वो भी सिर्फ इसलिए क्योंकि इसमें एमोलेड डिस्प्ले है। अदर देन that यार, जिस फोन का AnTuTu score one lakh eighty thousand के अराउंड आ रहा हो, उसकी जनरल परफॉर्मेंस आप खुद ही एक्सपेक्ट कर सकते हो कि कैसी ही होगी। तो twenty one thousand five hundred rupees इस फोन का प्राइस ज़्यादा लगा है मुझे। एक चीज़ मैं आपको याद दिला देता हूँ, फिफ्थ सितंबर टू थाउजेंड नाइनटीन को Oppo Reno two Z launch हुआ था थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, जिसमें था MediaTek Helio P ninety, काफ़ी तारीफ हुई थी उस फोन की। उसके बाद दो मार्च दो हज़ार बीस, कुछ महीनों बाद Oppo Reno three Pro launch हुआ, सेम थर्टी थाउजेंड रुपीज़ का, उसमें ये सेम प्रोसेसर था MediaTek Helio P ninety five, उसकी भी बहुत तारीफ करी गई यूट्यूबर्स के थ्रू। उसके बाद दो सितंबर दो हज़ार बीस, लगभग पाँच छः महीने बाद Oppo F seventeen Pro launch हुआ, same MediaTek Helio P ninety five के साथ। अब कल एट्थ मार्च टू थाउजेंड ट्वेंटी वन में, मतलब कल Oppo F nineteen Pro launch होता है same MediaTek Helio P ninety five के साथ। जो प्रोसेसर एक से डेढ़ साल पुराना है, उस प्रोसेसर के साथ अगर ओप्पो इंडिया में बार बार फोन्स लॉन्च करेगा तो ऐसे फोन को मैं क्रिटिसाइज ना करूं तो क्या करूं? मतलब आप ही समझाओ, अगर मैं ब्रांड को नहीं बताऊंगा कि इंडियन कंज्यूमर्स बेवकूफ़ नहीं है, आप सेम एक डेढ़ साल पुराने चिपसेट के साथ अगर बार बार फोन लॉन्च करोगे तो यार ये चीज़ एक्सेप्टेबल नहीं है। और मैं सच बताऊं ना, मैं अपने चैनल पे इस फोन को कवरेज तक नहीं देना चाहता था, लेकिन क्या करूँ यार, अब काफ़ी सारी वीडियोस आज आपको देखने को मिलेंगी, तो बस मेरे को लगा कि मैं आपको सच बता दूं, एटलीस्ट आपके पैसे बर्बाद ना हो। मैं आपको एक बात बताऊं, Oppo Reno five Pro thirty five thousand rupees का लॉन्च हुआ है। ऑफलाइन मार्केट में आपको easily thirty two thousand rupees या फिर थर्टी वन थाउजेंड रुपीज़ के अराउंड मिल जाएगा। उस फोन पे अगर आप पैसे स्पेंड करोगे तो वो कोई गलत डिसीजन नहीं होगा। Oppo Reno five Pro एक बहुत अच्छा फोन है, सिर्फ कैमरा उसका उतना अच्छा परफॉर्म नहीं करता, बट अदर देन that वो फोन एक्चुअली में काफ़ी अच्छा है। लेकिन इस फोन पे twenty one thousand five hundred rupees spend करना एक सेंसिबल डिसीजन नहीं होगा, तो मैं तो आपको ये फोन रिकमेंड नहीं करूंगा। मैं जल्दी से आपको कैमरा एक्सप्लेन कर देता हूँ। सिक्सटीन मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा मिलता है और स्किन टोन्स बिल्कुल नेचुरल तो ये नहीं कैप्चर कर पाता, और मैंने सेल्फीज में थोड़ी सी डिटेल्स बेटर एक्सपेक्ट करी थी, बट ओवरऑल फ्रंट कैमरा ठीक ठाक है, एवरेज कहूंगा मैं। रेयर साइड पे आपको चार कैमरास मिलते हैं, जिसमें से अड़तालीस मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर है। और मैंने मैक्रो शॉट्स जब कैप्चर करे तो बैकग्राउंड में बोके इफेक्ट तो ठीक देखने को मिला, नेचुरल देखने को मिला, बट मेन सब्जेक्ट पे डिटेल्स मिसिंग थी। मैंने प्राइमरी सेंसर से ही शॉट कैप्चर करा है, बट डिटेल्स मैंने बेटर एक्सपेक्ट करी थी। पोर्ट्रेट शॉट्स में स्किन टोन्स नेचुरल देखने को नहीं मिली, थोड़ी आर्टिफिशियल सी लगती हैं।
एज डिटेक्शन ठीक लगा है मुझे, बैकग्राउंड ब्लर ठीक लगा है मुझे, बट अगेन पोर्ट्रेट शॉट्स में भी डिटेल्स थोड़ी सी और बेटर होनी चाहिए थी। डायनामिक रेंज कैप्चर करने में इस फोन का कैमरा अगेन थोड़ा स्ट्रगल करता है। H D R mode on करके मैंने इमेज कैप्चर करी है, तो ओवरऑल इस फोन का जो कैमरा है वो भी मतलब प्राइस के हिसाब से बिल्कुल भी जस्टिफाई नहीं करता है और मुझे इस फोन का कैमरा अच्छा नहीं लगा अगर मैं आपको सच बताऊं तो। फोर के वीडियोस आप रिकॉर्ड कर सकते हो, वो दिक्कत नहीं है, ई एस मिल जाती है इसमें, बट ओवरऑल कैमरा अच्छा नहीं है। तो आप मुझे बताना आपको भाई का कंटेंट अच्छा लगा या जैसा भी लगा है। वीडियो को दोस्तों के साथ शेयर करोगे तो ज़रूर किसी की हेल्प होगी। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दो। मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में मिलता हूँ। Till then you guys have a great day.